कि आज हम प्रिपेर करने वाले रोलेंट फिल्ड का सेवन इसका हैड लाइट इसमें यह तीन लाइट नहीं जल रही है और यह बीच वाले लाइट चाल हुए चले कनेक्शन करके देखते हैं यह यह बैट्री कनेक्शन है कि यह एक लाइट चल रही है जो बीच वाली और पागे की तीन लाइटे नहीं चल रही है यह देखिए कनेक्शन दे रहे के बाद भी यह लाइट में कोई पावर नहीं आ रहा है कि यह तीने लाइट नहीं जल रही है अब हम इसे यहां से खूलेंगे यह ब्लेड है यह रखकर इसे दबाएंगे ताकि इसका में जो एरो लाइट या गम लगा है वो कटकर निकल जाए कि इसे काटे समय थोड़े समभल कर काटेएगा नहीं तो यह आपके हाथ में भी ब्लेड लग सकता है यह काट लिया है अब हमें पेट्चियर की मदद से इसे खूलेंगे इसे दीरे दीरे तोलना है ताकि यह आपका काच डेमेड ना हो कर लिया है अब हम इस रिंग को निकालेंगे यह साइड पर एक गैप होता है उसे दबा कर दोनों साइड से निकाल लेंगे और रिंग को साइड पर कर देंगे है यह दिरिक को साइड के रख दिया है अब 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 इस को वार कनेक्शन में आपको आप इस लखा के दिखा ता तो यह जाए और यह अ बोजेटिव वार को अब देखे कि एक लेंब चालो है अब बाकी करें तीन लेंब यह जो है नहीं चल रहे है कि एक लेंब होके है कि यह कि तीन स्क्रूम को लेंगे और इसका लेंज बाहर निकालेंगे हाँ कि अब करेंगे है कि अब करेंगे है कि अब हमने खोल लिए अब इसका लेंज उठाएगे कि अब लेंज को अब निकाल कर साइड में रख लिया है अब अब आपको अब करेंगे वायर कनेक्शन मार के फिर से दिखाता हूं तेके यह एक लेडी चल रहा है और बागी के तीन नहीं जल रहे हैं कि अब हम कॉलेंगे इस साइड के लेंज जहां उसके नीचे एक लेडी है और उसके सामने वाले साइड की लेंज के नीचे भी एक लेडी लगा हुआ है क्या है अब मैं आपको LED दिखाता हूँ एक दो तीन और चार्ट टोटल LED है इसके अंदर अब इसका कनेक्शन मार्क के एक बार फिक्से आपको दिखा देता हूँ देख सकते हूँ आप यसी बेकी LED जल रही है और बाकी की तीन एले भी नई जग रही है अब हम यह मल्टीमिटर लेंगे यह मल्टीमिटर को हम कंट्विटी मोड के रखेंगे कि मल्टीमिटर कंट्विटी मोड पर रखती है अब हम इसके पावर सप्लाई के वायर चेक करेंगे कि इसमें कि कोई वायर खराब तो नहीं गये कि वायर भी ओके है यह भी ओके है इसके तीन वायर ओके है इसके पावर सप्लाई प्रपर अंदर तक जा रहा है चलिए अब चेक करते हैं यह चार एलेडी कि तेले यह एलेडी चेक करेंगे कि कोई एलेडी शॉट्ट तो नहीं है या तो उड़ा हुआ तो नहीं है चेक कर लेते हैं लेडी में एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव हता है सेमन्टी मीटर कंट्यून उपर रखने पर बल्ब हलका सा जलता है कि यह लेंप हलका सा जल रहा है यानि यह ओक है है मैं आपको नजज़िक से दिखाता हूं कि देखें कि तुद्रा यानि यह ओक है अब यह वाला चेक करते हैं कि यह जल्राए यह जल्राहि इसे भी चेक करते हैं कि ये जल रहा है कि ये जल रहा है ये भी जल रहा है इसे भी चेक करते है उसी तरह से ये भी जल रहा है यानि ये तोना एलेटी लेंप बल्ब ओके है अब अगला वाला ये चेक करते हैं कि ये जल रहा है कि नहीं जल रहा है कि इस लो पोजिटिव नेगेटिव यह लगे तो हम वायड को चेंज करके देखते हैं कि यह जल रहा है कि यह नहीं जल रहा है यह यह वाला चेक करते हैं यह जल रहा है अब हम इसका पेटरी का सप्लाई दे देते हैं कर दो हुआ है कि अच्छे करते हैं यह यह वीच वाले कनेक्शन में तिन जो है वो जनने चाहिए बटन ही जल रहा है अब मल्टी मीटर को हम 12 वर्ट पे सेट करेंगे और हम चेक करते हैं कि इसका पावर सप्लाई कहां तक सर्कृट में आ रहा है एक नेगेटिव वायर हमने ग्राउंड पे रखा है आप देख सकते हुआ और जो जो सावायर है वाइट पे रखा है यह मल्टी मीटर में यहां रखते था हूं ताक कि आपको अच्छे से दिख सकें इसमें 2.26 वोल्ट आ रहा है और यहला में प्रॉपर वोल्ट आ रहा है ऐंची का पावर सप्लाई तक आ रहा है इसमें 2.6 वोल्ट आ रहा है आप न वोल्ट बारावर रहा है अब हम चेक करते हैं कि वहां से लेडी का वोल्ट यहां तक आ रहा है कि नहीं आ रहा है कि यह लेडी तक तो यहां से यहां तक यह लेडी टक आ रहा है और उसे आगे पास नहीं हो रहा है कि इसका मतलब कि यह लाए लेडी बल यह जो है यह खराब है अब हम इसे वायर की मदर से सोट करके देखते हैं कि सारे लेड जल रहे हैं कि नहीं जल रहे है यहां पोजटिम नेटेटिव लेडी का जोट करके देखते हैं यह लाइट ज़ला हूँ आपको दिखाता हूं कर देख सकते हैं यह दोनर बल्ट अन हो चुके है कि यह देख सकते हैं अब हम यह लेडी को यह लेडी नहीं चल रहे हैं उसे निकाल बाहर करेंगे कि यह हमारे पास पुराना अलब को लेट था उसका यह लेडी निकाल कर हम यह लेडी में लगाएंगे चलिए अब हम इस एड लेटिंग की सर्किट को बाहर निकाल लेते हैं इसके निचे कुलिंग पेस्ट मारा होता है तो यह हलका सा चीप गया है हम इसे बाहर निकालेंगे अब यह जो इसके पीछे नट आती है उसे भी टीमो करनेंगे और यह एक को वासा जैसा आता है जिसे पान यंदर में जाए उसके लिए दिया होता है है अब हम यह सर्कृट को अठा लेंगे और निकाल लेंगे आप देख सकते हो यह सर्कृट हमने निकाली है और यह जो इसके पीछे है वाइड वाइड लगावा पुलिंग पेस्ट है कि पेस्ट से क्या होता है कि आपका सर्कृट ज्यादा और हिट नहीं होता है कि यह कैस्ट है इसकी मदद से मैं इसका लेडी निकालूंगा अब हम इस गैस्टो को चालू कर लगें और यह जो हमारे पास पॉपलेम पुरा ना था उसका लेडी है इस सर्ट से के सर्कृट के बेक साइट के पार्ट को हिट करेंगे और याद रखिए कि कि इसका फ्लेम ज्यादा और नहीं मुना चाहिए है और नार्मल ही दोने के बाद यह एलेडी को हलका सा उसकर के निकाल देजिए देखिए इस तरह से जैसे में निकाला हुआ है इस तरह से आप एलेडी फ्लेम बाहर निकाल सकते हैं हुआ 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 है अब हम निकाले करें है तो यह लेडी को इसे थोड़ा सा हीट कर लेते हैं इस वी एक साइट से हीट करेंगे दो से कंट तक इसे तेक ते कलता है के नहीं पुलता है यह निकल चुका है यह देखिए यह लेडी निकल गया है कि सब्सक्राइब के पार अब यह लेडी है निकाला है यह देख सकते आप इसकी एक साइट पर तीन दौर्ट होते हैं वह माइन साइट का पाड़ रहेगा इस सार्किट में भी माइनस प्लस तीया होता है ता वहां भी लगा सकते हो अब हमने यह सोल्डर एंड कर लिया है अब इस सार्किट के पीशे के पाड़ हीट करेंगे जहां में लिटी लगाना है अब आप देख सकते हैं अब हम इसे चेक करेंगे चले चेक करते हैं अब हम इसमें बेटरी सप्लाइब देते हैं कि देखिए यह सारे एलेडी जल चुकी है अब हम इसकी फिटिंग करेंगे यह कुलिंग पेस्ट है जो इलेक्ट्रिक की शॉक पर मिलता है यह कुलिंग पेस्ट को हम इसकी बोडी पर लगाएंगे ताकि जब एलेडी चालू हो तो सरकिट ज्यादा हीट ना हो वो कोल रहे सके कि यह कुलिंग पर लगाएंगे तो ड़र लागन से बिल्गाओ छो डिल्गार शाइब लेको बिल्गार शाइब जड़ा जड़ा जाधना थाना जड़ाएब गड़ा है कि अब हम यह कॉटन की मदद से चारो एलेडी को अच्छी तरह से क्लिन कर लेंगे कि अधिन्टी तरह से चारो एलेडी को अधिन अधिन Südman की क्लिएगा झाल से चारो एलेडी को अधिन सक्टीछ कि यह जो साइट के लिए डिका लेंद से उसा भी कॉटन की मदद से अच्छी तरह से क्लिन कर लेंगे हुआ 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 हूआ है या ना हुआ जल झाने। था पाल। कớ जय कहया हुआ है closer झाल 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 आप हम वापिस एक बार क्लिन करेंगे जितना ख्लेट रहेगा अच्छा है थो इस धियाल ये ऑच्छा रहता है तो इस से कि दोनों लेंस को अच्छी तब कलेंगे पिर बीच के जो प्रोजेक्टर लेंस है उसे भी अच्छी तरह से उन्हेंट कर लेंगे की अज़िए है और अब वह लिए जो प्रजेक्टर लेंच के स्क्रू में इसे भी कर्षद देंगे थीन इस्क्रू है थीन अपर अच्छे से कस देंगे कि अच्छे सब्सक्राइब अच्छे सब्सक्राइब एक बार फिर से लेंज को कोटन की में मिदद से क्लियन कर लेते हैं कि अच्छे अच्छे का इसकती है किरा है कि अच्छे कि अच्छे कि अच्छे कि कि यह भी में के साइड में एक स्लोट दिया है तो यह पार्ट को स्लोट में प्रोपर बैठाएंगे इजबें डेराश में प्रोपर के स्लोट आ गवित परीघ करते है किसा है प्रोपर कास्तप करें है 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 कि अित नहीं हादा है कि यह वती दोगंगे इफ इचमे करें परहों कास्ते है कि फाइनली एक बार कॉटन की मतदद से लेंज और यह बॉड़ी क्लिन कर लेते हैं थोड़ी सी और यह उसका जो गलास है उसे भी अंदद से कॉटन से क्लिंग करेंगे कि अग्याइब कि अग्याइब अग्याइब कि लास में जो पूरा ना ग्लू लगा है उसे भी निकाल देंगे यह इस एक एम सिल का सिलिकोन आटीव ट्यूब है यह एक रवर अग्याइब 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 यह देखिये यह एड्लाइट चालो चुकिए अग्याइब यह देखिये यह एड्लाइट चालो चुकिए यह फूल यह लो बीम आप इस तरह से हेड्लाइट रिपेट कर सकते हों थैंक्यू पर वच्चिंग माई चैनल बॉलेट मोडिफिकेशन भाई मिस्टर सेलेश थैंक्यू सो माज अग्याइब